हेलो एवरिवन तो अड़ा सार्यां दा स्वागत है तो अड़े अपने यूटूब चैनल इट्स जी के गुर्जी थे दोस्तो आज दी वीडि़ेच असी लाइट चेप्टर दे बैस्ट हंडर्ड एमसी क्यू दा पार्ट फरस्ट करांगे हांजी एफिजिक्स दा बहुत ही महत्पुन चेप्टर है एना सो एमसी की वीच आपां चेप्टर नूँ कंप्लीट करांगे जेकर तुसी किसे वीतरां दे कॉंपिटिशन एक्जाम दे त्यारी कर रहे हो जिस विच जैर्नल साइंस पुछी जान दी है ता एए वीडियो तो आड़ेले बहुत ही हल्फुल होवेगी हांजी आज दी इस वीडियो नूँ वेखन तो पहला तुसी सारे लाइट चेप्टर दे कॉंसेप्ट दी वीडियो नूँ जुरूर वेखो ता जो तुसी इस वीडियो विच ले एमसी क्यों नूँ असानी नाल हल कर सको जेकर तुसी लाइट चेप्टर दे कॉंसेप्ट दी वीडियो नहीं वेखी ता तुआनू आज दी इस वीडियो दे डिस्क्रिप्शन बॉक्स जे तुआनू उस ता लिंक मिल जेगा उत्तों जाके तुसी कॉंसेप्ट वाली वीडियो वेख सक देओ तो उस तो बाद ही तुसी MCQ वाली वीडियो वेखनी है ता जो तुआनू इस वीडियो वीडियो विचले MCQ नू असानी नाल करने वीच हल्प मिल सके हंजी वीडियो काफी हल्पफुल होन वाली है मैं उमीद करांगा तो सी वीडियो नो पूरी ते त्याना लवेखोंगे जेकर तो आनू वीडियो चंगी लगे ता वीडियो नो लाइक करेओ ते जादा तो जादा शेयर करेओ हंजी स्टार्ट कर देयां फर्स्ट कोशन तो परकास दी चाल सब्तों ज्यादा होवेगी हंजी साध्य को चार ओप्षन देती होएने फर्स्ट देगा है हीरे विच सेकंड देता है पाणी विच थर्ड देगा है खला विच ते फोर्स दित है हाइटोजन विच परकास दी चाल सब्तों ज्यादा हुंदिया जी खला विच यानि की वेक्यूं विच ते इस कोशन दा ओप्शन सी एजेड आपना कोरेक्ट हो जावेगा अच्छा जी किन्नी हुंदिया खला विच परकास दी चाल ते इह हुंदिया जी तेन गुणा दस दी पावर अट मीटर पर सेकिड जेकर साध्य कोणों पुछ लिया जावे कि परकास दी चाल कच विच विच पिन्नी हुंदिया है ते इह हुंदिया जी दो गुणा दस दी पावर अट मीटर पर सेकिड इस्तों लावा साड़े को नो पुछिया जा सकदा है कि परकास दी चाल पाणी विच किन्नी हुन दी है ता पाणी विच परकास दी चाल हुन दी जी 2.25 इंटू 10 raised to power 8 meter per second नेक्स्ट कोशन वाल चाल दिया आजी परकास छोटे-छोटे कनातों मिलके बणया हुन दा है उन्ना नो डेश केंदे हैं साड़े कोल चार ओप्शन दीते हुने फर्स्ट हेगा जी प्रोटोन सेकिन दीता है न्यूटोन थर्ड दीता है फोटोन ते फोर्थ हेगा जी इनना विचों कोई ने हंजी प्रकास छोटे छोटे कणा तो मिलके बणया होंदा है उन्हानों की केंदेने फोटोन ता इस कोशन ता ओप्षन C है जड़ा अपना कोरेक्ट हो जावेगा फोटोन इस तो अलावा प्रोटोन दी गल करिए ता प्रोटोन दी खोज किने किती सी प्रोटोन दी खोज किती सी रदरफोर्ड ने ओप्षन B दी दिता है न्यूट्रोन ता न्यूट्रोन दी खोज किने किती सी चैड़विक ने इस तो अलावा इलेक्ट्रोन ता इलेक्ट्रोन दी खोज किने किती सी टॉम्सन ने हां जी ए सब आपां किवें याद कर सक देयां एक ट्रिक है गी है इंट पर नाच इस ट्रिक नाड़ा आपां ए तिन्य चीजियां याद कर सक देयां कि प्रोटोन दी खोज किनने किती सी न्यूट्रोन दी खोज किनने किती सी ते इलेक्ट्रोन दी खोज किनने किती सी किवें फर्स दिता जी इट, इट तो आप याद करना है इलेक्ट्रोन, तो इलेक्ट्रोन दी खोज किने किती सी टॉम्सन ने, पिछला अखर कियेगा जी टैंका, टैंके तो टॉम्सन, सेकंड दिता है, पर पपे तो प्रोटोन, प्रोटोन दी खोज किने किती सी रादरफोर्ड ने ते थर्ड देता है जी नाच नन्नेतों, न्यूट्रोन, न्यूट्रोन दिखोज़ किने किती सी चैडविक ने नेक्स्ट कोशन वाल चल देया परकाश दे वेगदा पता सब तो पहला किस विज्यानिक ने लगाया सी साथिकोल चार उप्षन दिते ने फर्स्ट हैगा जी गेलिलियो सेकिंड दिते न्यूटन थर्ड उप्षन हैगा रोमर ते फोर्थ है रदरफोर हंजी परकाश दे वेगदा सब तो पहला पता लगाया सी रोमर नादे विज्यानिक ने उप्षन सी है जड़ा अपना कोरेक्ट हो जावेगा इनना ने ब्रस्पती ग्रे दे उपगरेयां दी गतितों परकाश दे वेगदा पता लगाया सी इस्तों इलावा फर्स्ट उप्षन दी कल करिये गेलिलियो ने तांके गेलियो ने गेलिलियो दूर बिन दिखोज गिती सी सेकेंड उप्ष दिगाज करिये न्यूटन दी तां न्यूटन ने लाव उप मोशन इस्तों इलावा मैद दी एक ब्रांच है गिसी कैलकुलस इस्तों इलावा परकाश दाकन सी दान्त भी न्यूटन ने दिता सी ते रदर फोड दी होने आपा गल किती सी रदर फोड ने की दी खोज किती किती सी जी प्रोटोन दी रदर फोड ने प्रोटोन दी खोज किती सी अपा होने ट्रिक नाल याद किता सी नेक्स्ट कोशन वल चल देया नेक्स्ट दिता जी माध्यम दे तापमान विच वाद्य दे कार्ण परकास दी गती ते की परवापेंदा है तापमान दे वाद्य दे कार्ण परकास दी गती विच की परवापेंदा है ताँ एस विच कोई फरक नहीं पेंदा Option C जड़ा पना कोरेक्ट हो जावेगा next question वाल चल दिया next question हैगा very easy सतरंगी पिंग वीचि living खिना रंग होंदेदे साटेध कोल च्यार ओप्शन देते हुने सतरंगी पिंग वीचि सारे आनुपत है सतरंग होंदेन केड़े विब ग्योर विब ग्योर ए सतरंग होंदेदे तो अड़ले एक कोशन हेगा है तुसी दसने जी सबतों ज़्यादा वेवलेंद केड़े रंग दी हुन दिये हैं सबतों ज़्यादा तरंग लंबाई तुसी कमेंट भूख चे दसने केड़े रंग दी हुन दिये शेव करन लही केड़ा दरपन वरत्या आजांद है प्रतिया जान दा अवतल दर्पण ता इस कोशन दा C option अजड़ा पणा कोरेक्ट हो जावेगा हंजी next question है गया जदों वस्तू अवतल दर्पण दे फोकस दे होवे ता परतियों दी स्थीति की होवेगी सादेकोल 6 option देते होवे ने, 1 दीता है फोकस दे, 2 दीता है वकरता के अंदर थे, 3 दीता है फोकस दे तुरूवात दे विचकार ते 4 थे अननत थे हंजी सानू पता है जदो वस्तू अवतल दर्पण दे फोकस दे होवे ता परतियों दी स्थीतिक होवे गी अनत थे ओप्षन D है जड़ा पना कोरेक्ट हो जावेगा हाँ जी next question तो पहला मैं तो अनुदसना जो ना कि अवतल दरपनाल जिन्ने भी परतिवें बंदेने उननों अपां ट्रिक देनाल याद किता हुए उतल दरपनाल जिन्ने भी परतिवें बंदेने उननों वी अपां ट्रिक देनाल याद किता हुए इस तो इलावा अवतल लेंज ते उतल लेंज नाल जिन्ने भी परतिवें बंदेने उननों वी अपां ट्रिक देनाल याद किता हुए जेकर तुसी ए चारे वीडियो नहीं वेखियां ता इन चारे वीडियो दा लिंक जड़ा एस वीडियो दे डिस्क्रिप्शन बोक्स तोनों मिल जएगा उत्तों जाके तुसी ए वीडियो ज़रूर वेखना जी क्योंकि एक्जाम वीच पर्तिविम देनाल समन दिते एक कोशन जरूर पुछा जान दा है ता ए चारे वीडियो तो आड़े ले बहुत ज़्यादा हैलफुल साबित होन गिया नेक्स्ट कोशन वाल चलते नाजी नेक्स्ट कोशन आजी जदों कोई वेक्ती अपने आपनों समतल धर्पण वीच वेक्ता है ता उसदा पर्तिविम चार ओप्शन देती हूई ने फर्स दिता है वर दर्शी हो जानदा है सेकेंड दिता है जी छोटा हो जानदा है थर्ड ओप्शन है वास्ति खुंदा है ते फोर्स दिता है एनना विचों कोई नहीं जी जदों कोई व्यक्ती अपने आपनों समतल दरपण विच व्यक्दा है तो उस दा पर्तिवीं की हो जानादा जी इंवर्टिड हो जानादा यानि की उस दा सज्जा हत्य का जड़ाओ खबा वखाई देंदा है दरपण विच ता इसकोशन दा कोरेक्ट आंसर अपना हो जेगा ओप्शन नमबर डी एनना विचों कोई नी नेक्स्ट कोशन वाल चल दें आजी जदों पर्तिम अबासी ते सिद्धा हुन्दा है ता दरपन दा वर्दर्शन की होवेगा च्यार ओप्शन देते ने फर्स्ट देगा है तन, सेक्ड देता है इकाई, थर्ड ओप्शन हैगा जी अनन्त, ते फोर्थ देता है रेन जदों पर्तिम अबासी ते सिद्धा हुन्दा है ता दरपन दा वर्दर्शन की होवेगा है पोजटिव यानि की तन हुन्दा है एस कोशन दा फर्स्ट ओप्शन है जड़ा पना कुरेक्ट हो जावेगा नेक्स्ट कोशन वाल चालते हैं वर्दर्शन दी एक आई है सांड चकल चार ओप्शन ने फर्स दिता आजी मीटर सेकेंड है मीटर सकेल थर्ड दिता है मीटर क्यूग ते फोर्थ हैगा जी नो यूनिट्स अजी वड़दर्शन दी कोई एकाई नहीं हों दी ता इस कोशन दा ओप्शन डी है जड़ा अपना कोरेक्ट हो जावेगा नो यूनिट्स नेक्स्ट कोशन वाल चालते हैं सर्च लाइटां अते आटो वान दी हेड लाइटां विच केड़े दर्पन वरते जान देने वेरी वेरी इंपोर्डन कोशन हैगा जी सर्च लाइटां अते आटो वान दी हेड लाइट विच केड़े दर्पन वरते जान देने ता इन्ना विच अपा अवतल दरपन यूज करते हैं एसकोशन दा फर्स्ट ओप्शन जड़ापना कोरेक्ट हो जावेगा अवतल दरपन नेक्स्ट कोशन बाल चल दे हैं हाँजी नेक्स्ट कोशन दिता है इन्ना विचों केड़ा परकाश वानपदार्थ है साध्य कोल चार ओप्शन दिती होई ने, फर्स दिता जी अग, सेकेंड एगा तर्ती, थर्ड दिता है चंदरमा थे, फोर दिता जी रूख, हची एनना विचों जड़ा प्रकाशवान पदार थे गया हो हेगा जी ओप्शन नमबर फर्स अग बाकी दिगर करिये तां तर्ती दा कोई प्रकाश नी होँदा, चंदरमा था खुद दा कोई प्रकाश नी होँदा ते रूख दा भी कोई प्रकाश नी होँदा, एसलाई ओप्शन फर्स जड़ा पना कुरेक्ट हो जावेगा नेक्स्ट कोईशन वाल चाल देयां, अवदल दरपन वर्ते जान दे हन, साध्यकोल चार ओप्शन ने, फर्स दिता है, परवर्तित दुर्भीना लई, हंजी विल्कुल सही, सेक्ण दिता है, सिनेमा दे, प्रजेक्टरा लई, हंजी एवी सही है गया, थर्ड दिता है, जा समतल दरपन दी, फोकस दूरी डेश हंदी है, अजी समतल दरपन दी, फोकस दूरी हंदेजी अननंत, ओप्शन डी है जेड़ा आपना, कुरेक्ट हो जावेगा, नेक्स्ट कोईशन वाल चाल देयां, आटो वाना विच, पिछला द्रिश देखन लेई, किस तरादे दरपन वर्ते जान देयां वेरी वेरी इंपोर्टन कोशन हैगा जी आटो वाना दा पिछला द्रिश देखन लेया पां केडे दरपन यूज कर देयां उत्तल दरपन ओप्षन बी है जड़ा पना कोरेक्ट हो जावेगा नेक्स्ट कोशन वाल चल देयां नेक्स्ट कोशन वेरी वेरी इंपोर्टन हैगा जी एक व्यक्ती दरपन नूँ अपने चेरे दे बिल्कुल नजदीक लेया के देख़दा है उस दे चेरे दा परतिम सिद्धा पास से दा उल्टिया यानी की सज्जा हट्थया जड़ा खब्बेपास से विखाए देंता है अते उसे एकार दा यानी की अकार बिल्कुल सेम है गए तद दरपन केडा होवेगा ओदों दरपन केडा होवेगा چार ओप्षन देतीने नेक्स्ट कॉशन वाल चाल द्याएं दरपन दे मध बिंधू नू की क्या आजान दाय anche वेरि वेरी इंपोर्टेंट कॉशन हेगा First option देता है, शिर्ष जां त्रूव Second देता है, वकर्ता के अंदर Third option हेगा же, गोलेदा के अंदर ते फोर्थ हेगा इन्ना विचों कोई ने हाजी दर्पन दे मद बिंदू नू की किया जान दाया शिर्ष जां त्रूव ओप्षन फर्स्ट ही अपना कोरेक्ट हो जावेगा नेक्स्ट कोशन वाल चल देया वेरी वेरी इंपोर्टन कोशन हेगा जी दन्दां वाले डाक्टर मरीज दे दन्दां विच खोड देखन ले केडा दर्पन वर्त दे हान चार ओप्षन देते होने फर्स्ट हेगा समतल दर्पन सेकेंड हेगा उत्तल दर्पन थर्ड हेगा अवतल दर्पन किसे दरपन दी फोकस दूरी प्लस 12 cm है तां A1 मतलब कि केड़ा दरपन हुवेगा जेकर किसे दरपन दी फोकस दूरी पोजटिव विच 12 cm दिती है तां A केड़ा दरपन हुवेगा जी उत्तल दरपन एस कोशन दा option B है जड़ा पना कोरेक्ट हो जावेगा, कन्वेक्स मीरर, कि मैं याद करना है, इंगलिस ची आपां की लिख देयां जी, कन्वेक्स, X तो आपां S नो आपां प्लस दा निशान मान लेना है S तो ही आपां याद रखना है कि convex mirror दा जड़ा किया है Focus दूरी की हुंदिया है positive Next question वाल चल देया Next हैगा जी Focus दूरी F अते वकरता दा अर्ध व्यास R विचकार की सम्मन्द है Very very important question है जी 4 option देतेने First हैगा F is equal to 2R Second हैगा F is equal to R बटा 2 Third हैगा F is equal to R by 4 ते 4 हैगा F is equal to R Focus दूरी याद दे अर्ध व्यास विचकार की सम्मन्द हैगा Option B है जड़ा अपना correct हो जावेगा F is equal to R by 2 Next question वाल चल देया ओपदार्थ जिस विचों प्रकाश लंग जावे उसनों की के हजन्द है Very very important question है जी 4 option है First देता है प्रकाशी माद्यम Second है पारदर्शी वस्तू Third देता है जी Alp पारदर्शी वस्तू Fourth है गया अर्ध पारदर्शी वस्तू जी ओपदार्थ जिस विचों प्रकाश लंग जावे उसनों की केंदने प्रकाशी माद्यम Option फर्स्ट है जड़ापना Correct हो जावेगा जेकर किसे दरपन दी फोकस दूरी Minus 12 cm ता A1 केड़ा दरपन होवेगा जी अवतल दरपन Option B है जड़ापना Correct हो जावेगा जेकर positive है ता उतल दरपन होवेगा ते negative है ता अवतल दरपन होवेगा Next question वाल चालते हैं जी Next question देता है एक लड़का एक समतल दरपन दे सामने 6 मीटर दूरी ते खड़ाए लड़के या ते उस दे परतियों विचकार किन्नी दूरी होवेगी अजी जेकर कोई लड़का समतल दरपन दे सामने 6 मीटर दूरी ते खड़ाए ता लड़के या ते उस दे परतियों विचकार दूरी किन्नी होजेगी जी 12 मीटर Option first है जड़ापना कोरेक्ट हो जावेगा Next question देता है जड़ों वस्तू अनंत ते होवे ता फोकुस ते बणे अवतल दरपन द्वारा परतियों ता गुण की होवेगा चार उप्शन देता है First गया अबासी उल्टा ते छोटा Second देता है जी Second गया अवतल दरपन द्वारा परतियों ता गुण की होवेगा Option C है जड़ापना Correct हो जावेगा आज दी वीडियो दा लास्ट कोशन है गया परकाश तरंग किस तरांदी तरंग है गया साटेकोल चार उप्शन देतेने First गया लोंगिट्यूटनल वेव Second देता है जी Transverse वेव Third देता है A ते B दोवे ते fourth गया None of these इस कोशन दा आंसर है जड़ा तुसी कुमेंट बोक्चे करना है की परकाश तरंग किस तरांदी तरंग होंदी है हंजी आज दी वीडियो एतिस माप्त कर देया जेकर तो आनो वीडियो चंगी लगी है helpful लगी है ताम वीडियो नो लाइक करेओ ते जादा तो जादा शेयर करेओ हंजी वीडियो नो जादा तो जादा अपने दोस्तां देनाल WhatsApp, Facebook, Instagram जित्ते वी तुसी शेयर करना चौन देओ वद तो वद शेयर करेओ जेकर तुसी साथे चैनल ते फर्स टाइम विजिट किता है फर्स टाइम साथी वीडियो वेखरेओ तांचेलनों जरूर सब्सक्राइब करना ते नाल लगे बेल आइकनों भी प्रेस करेओ